वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच पाएं।
आज की इस वीडियो का हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है 75% ऑफ 400। हमने क्या करना है, 400 जो है उसका 75% फाइंड आउट करना है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, 75% ऑफ 400, 75% percentage जो है या percentage का जो सिंबल है हम यहाँ से ड्रॉप करेंगे, 75 over 100 and multiply by 400। तो सिंपली आप यहाँ से ये दो ज़ीरो जो हैं ये इन दो ज़ीरो के साथ कैंसिल हो जाएंगे, बाकी आपके पास क्या बचेगा, 75 क्रॉस 4। आप क्या करें, 75 को जो है आप 4 से जो है वो मल्टीप्लाई कर दें, 75 क्रॉस 4, 4 5 आर 20, 2 आप यहाँ पे कैरी लेंगे एंड 7 4 आर आपके पास कितने आ जाएंगे, 28 प्लस 2 30। तो इसका हमारे पास जवाब आ जाता है 300। अगर हम 400 का 75% लेते हैं तो हमारे पास जवाब कितना आ जाएगा, 300। क्वेश्चन नंबर 2 हमारे पास आ जाता है, find a number whose 4% is 72। आपके पास एक ऐसा नंबर है जिसका आप जो है वो 4% लेते हैं और उसका जवाब आपके पास कितना आ जाता है, 72 आ जाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस तरह के क्वेश्चन जो है उनको सॉल्व करने के लिए हम सिंपली सपोज कर लेते हैं कि हमारे पास वो नंबर जो है वो क्या है, x। अगर हम x का 4% लेते हैं तो हमारे पास जवाब कितना आ जाता है, 72। तो इसको आप किस तरह सॉल्व करेंगे, 4% of x is equal to 72, यानी आप जो है वो x का 4% लेते हैं और उसका जवाब आपके पास कितना आता है, 72 आ जाता है। 4% percentage जो है इसका सिंबल आप ड्रॉप करेंगे यहाँ पे, तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, 4 ओवर 100 एंड सात x is equal to 72। अब इस 100 को उठाएं आप इस तरफ ले जाएं तो 4x आपके पास कितना आ जाएगा, 72 मल्टीप्लाई बाई 100। 72 को आप 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना हो जाएगा, 7200। 4x is equal to 7200 and x जो है यहाँ से आप अलग करेंगे, 4 को उठाएंगे आप इस तरफ ले जाएंगे, 7200 डिवाइडेड बाई 4। अब आपने क्या करना है, 7200 को आपने 4 पे जो है वो ये 4 के साथ आप डिवाइड करेंगे, 7200 डिवाइडेड बाई 4, ये आपके पास 4 है। अब 4 यहाँ पे आपके पास डिजिट जो है वो 7 है और ये आपके पास 4 है, सिंपली आप क्या करेंगे यहाँ पे फोर को वन के साथ मल्टीप्लाई करें, अगर आप टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सात से एक्सीड कर जाएगा, इसलिए आप जो है वो वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फोर वन ज़ार फोर, सेवन माइनस फोर, बाकी आपके पास कितना आ जाएगा थ्री, और ये आपके पास कितना बच रहा है टू। अब आप अगर एट को फोर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आपके पास कितना आ जाएगा बत्तीस या थर्टी टू आ जाएगा। ठीक है, अब ये जो दो जीरो बच रहे हैं इनको उठाएं और आप यहाँ पे ले जाएं। इस तरह आपके पास जो है, आपके पास वो कौन सा नंबर आ गया है एटीन हंड्रेड, यानी अगर आप एटीन हंड्रेड का फोर परसेंट लेते हैं तो आपके पास जवाब कितना आ जाएगा सेवेंटी टू आ जाएगा। आप चाहे तो इस क्वेश्चन को जो है वो चेक कर सकते हैं। आप एटीन हंड्रेड का जो है वो फोर परसेंट लेंगे तो आपके पास जो इसका जवाब आएगा वो सेवेंटी टू आएगा। नेक्स्ट आपके पास बहुत ही अहम रूल है, अगर आप स्पेशली ग्रेड सिक्सटीन या सेवनटीन की पोस्ट के लिए जा रहे हैं तो इस रूल से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन जो है वो मस्ट पूछा जाएगा। ठीक है, बाकी में भी पूछा जा सकता है लेकिन थोड़ा सा अपर लेवल का है, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि अगर आप सिक्सटीन और सेवनटीन के लिए जा रहे हैं तो ये रूल आपको मस्ट आना चाहिए। अब रूल क्या है, if A is X percent more than that of B, आपके पास ए जो है वो एक्स परसेंट ज़्यादा है किससे, बी से, then B is less than that of A by, तब जो बी है आपके पास वो कितने परसेंट ए से लेस होगा। ठीक है, तो उसके लिए आपने फार्मूला जो है वो याद रखना है, X over hundred plus X multiply by hundred, साथ यहाँ पे percentage है। ठीक है, इसी रूल के तहत हम एक क्वेश्चन जो है उसको हम सॉल्व करेंगे। हमारे पास क्वेश्चन क्या है, if A's income is fifty percent, आपके पास ए जो है उसकी इनकम कितनी है, फिफ्टी परसेंट मोर है किससे, बी से। ठीक है, बी से ए की इनकम जो है वो फिफ्टी परसेंट कितनी है, ज्यादा है। Then how much percent is B's income less than that A's income. ठीक है, फिर आपने फाइंड आउट क्या करना है कि जो बी है उसकी इनकम ए के मुकाबले में कितनी कम है। तो सिंपली आप जो है इस फार्मूला को जो है इस पे अप्लाई करेंगे, वो आपके पास किस तरह अप्लाई होगा। अब यहाँ पे एक्स परसेंट है तो यहाँ पे कितना लिखा हुआ है फिफ्टी परसेंट। ठीक है, एक्स की जगह हम क्या रखेंगे, पचास रखेंगे, fifty divided by hundred plus fifty multiply by हंड्रेड। आप फिफ्टी को हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास जवाब क्या आ जाएगा? आपके पास जो जवाब आएगा वो आएगा पाँच हज़ार, ठीक है। सौ को आप पचास के साथ मल्टीप्लाई करें तो आपके पास जवाब कितना आता है? पाँच हज़ार डिवाइडेड बाई one hundred and fifty. अब एक ज़ीरो जो है, एक ज़ीरो के साथ क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा। आप क्या करेंगे, फाइव हंड्रेड को आप फिफ्टीन से डिवाइड कर दें तो आपके पास जवाब क्या आ जाएगा? फाइव हंड्रेड डिवाइडेड बाई फिफ्टीन। अब फिफ्टीन को आप वन से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन आएगा, टू से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी आएगा, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास जवाब कितना आ जाएगा? फोर्टी फाइव। अगर आप फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये सिक्सटी हो जाएगा। तो चूंकि सिक्सटी जो है वो फिफ्टी से ज़्यादा है, इसलिए हम क्या करेंगे, थ्री से हम मल्टीप्लाई करेंगे। ये बातें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैंने कुछ कमेंट जो है वो चेक किए हैं, वो लोग कह रहे हैं कि आप डायरेक्ट जो है उसको सॉल्व कर देते हैं, आप जो है तमाम चीज़ों को साथ साथ सॉल्व करके बताएं। इसलिए यहाँ पे फिर मैं आपको डिवाइड करके भी बता रहा हूँ। फिफ्टी में से आपने फोर्टी फाइव जो है उनको माइनस करना है तो बाकी आपके पास कितने बचेंगे? फाइव बचेंगे। इस ज़ीरो को भी आप यहाँ पे ले आएँ, फिर आप थ्री से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, आपके पास कितना बनेगा? फोर्टी फाइव। फिर यहाँ पे पाँच, चूँकि यहाँ पे कोई नंबर नहीं है तो यहाँ पे आप पॉइंट लगाएं और यहाँ पे ज़ीरो ले आएँ, ठीक है, चूँकि ये आपके पास डिवीजन जो है उसका रूल है। अब फिर आप फिफ्टीन को आप थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो आपके पास क्या आ जाएगा? फोर्टी फाइव। फिर यहाँ पे आपके पास फाइव बच रहा है तो अगेन आप यहाँ पे ज़ीरो लगाएं और इसको थ्री के साथ मल्टीप्लाई करें, ठीक है। पॉइंट के बाद आप दो डिजिट तक जो है इसको आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अगर आपसे एमसीक्यूज पूछा जाता है तो आपसे जो है वो पॉइंट के बाद ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन डिजिट आपसे जो है वो पूछे जा सकते हैं, इससे ज़्यादा आपसे कभी पूछे नहीं जाएंगे। इसका हमारे पास जवाब फिर कितना आ जाता है? Thirty three point three three percent, ठीक है। तो बी जो है उसकी इनकम ए के मुकाबले में फिर कितनी लेस होगी? Thirty three point three three percent. इसका हमारे पास ये जवाब आ गया। इस तरह ये रूल्स जो हैं ये आपने मस्ट याद रखने हैं, ठीक है। क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग जो थे वो मुझे बार बार कमेंट कर रहे थे कि आप जो है वो बहुत ज़्यादा डायरेक्ट समझा रहे हैं, आप थोड़ा सा जो है वो डिटेल के साथ बताएं। इसलिए आज की इस वीडियो में मैंने चीज़ों को जो है वो डिटेल के साथ जो है वो हल किया है ताकि आप लोग आसानी से इन बातों को समझ सकें।
अगला हमारे पास जो रूल है वो इसी से रिलेटेड है, लेकिन उसके ये रूल बिल्कुल रिवर्स है। ये रूल हमें क्या कहता है, if A is X percent less than that of B, अगर आपके पास एक टर्म जो है ए है या उसका एक्स परसेंट जो है वो हमारे पास बी से कम है, then B is more than that of A by, फिर जो आपके पास बी जो है वो ए से कितना ज्यादा होगा। ए जो है वो हमारे पास क्या है, लेस है, यानी percentage के लिहाज से A is less than B, ठीक है। ए का जो कोई भी पार्ट है, चाहे कोई उसकी इनकम है या कुछ और है, वो बी से क्या है, वो लेस है। सॉरी, ये थोड़ा सा हमारे पास मैंने इसको रिवर्स लिख दिया है। ए जो है वो आपके पास बी से क्या है, लेस है। फिर हमने क्या फाइंड आउट करना है कि B is more than that of A by, फिर जो आपके पास बी है वो ए से कितने परसेंट जो है वो ज़्यादा होगा, ये चीज़ हमने फाइंड आउट करनी है। इसको हम अगले क्वेश्चन में जो है इसी रूल को अप्लाई करेंगे। अब इसी रूल से रिलेटेड हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री है, if A's income is forty percent less than B's income, A की इनकम जो है वो बी से कितनी है, चालीस परसेंट कम है, then how much percent is B's income more than A's income. फिर हमने क्या फाइंड आउट करना है, जो बी की इनकम है वो ए से कितनी ज्यादा हो गई। तो सिंपली आप इसके लिए फार्मूला जो अप्लाई करेंगे वो हमारे पास क्या है, अभी जो हमने पीछे पढ़ा है x over hundred minus x, ठीक है। उससे पिछले केस में यहाँ पे हमारे पास क्या था, प्लस था, लेकिन यहाँ पे हमारे पास क्या है, माइनस है, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड और साथ जो है वो percentage का सिंबल है, ठीक है। अब एक्स हमारे पास कितना है, चालीस परसेंट है। चालीस परसेंट ए की जो इनकम है वो बी से क्या है, लेस है, एंड हंड्रेड माइनस चालीस मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, सात percentage जो है इसका सिंबल आप कैरी करेंगे। अब सौ को आप चार चालीस के साथ मल्टीप्लाई करें तो आपके पास जवाब क्या आ जाता है, चार हजार आ जाता है। हंड्रेड में से आप चालीस माइनस करें तो बाकी आपके पास कितने बचते हैं, सिक्सटी बचते हैं। सात percentage भी आ जाएगा। सिक्सटी का एक जीरो जो है वो जीरो के साथ क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। बाकी आपके पास कितना बचा, फोर हंड्रेड। फोर हंड्रेड को आप सिक्स के साथ डिवाइड करेंगे तो आपके पास जवाब क्या आ जाएगा, four hundred divided by six. Six को आप सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास थर्टी सिक्स आएगा, ठीक है। अगर आप सेवन के साथ मल्टीप्लाई कर देते तो ये कितना आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा। इसलिए मैं क्या करूंगा, इसको सिक्स को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करूंगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा। बाकी यहाँ पे आपके पास फोर बचेगा। इस जीरो को भी उठा के आप यहाँ पे ले आए, फिर आप इसको सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करें, फिर आपके पास कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा। बाकी फिर आपके पास कितना बन रहा है, चालीस माइनस थर्टी सिक्स, आपके पास कितना बचेगा, फोर बचेगा, ठीक है। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, सिंपली आप पॉइंट लगाएं और यहाँ पे आप जो है क्या करेंगे, फिर ज़ीरो लगा सकते हैं, बल्कि आपको यहाँ पे पॉइंट लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप इस टर्म को कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं, sixty six four over six. अगर आप इसको मज़ीद जो है वो सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आपके पास कितना बन जाएगा, two two ज़ार four and three to ज़ार सिक्स, और ये आपके पास क्या बनेगा, sixty six two by three percent, जो कि आपके पास जवाब कहाँ पे है, ऑप्शन बी में, ठीक है। इस तरह से इसका हमारे पास जो जवाब आ जाता है वो ऑप्शन बी आ जाता है, ठीक है। आज की इस वीडियो के साथ क्वेश्चन जो है वो मैंने थोड़े से डिटेल के साथ सॉल्व किए हैं, साथ साथ ये बातें बताई हैं। इससे पिछले क्वेश्चन में जो है वो मैं कुछ चीज़ों को डायरेक्ट करता रहा हूँ, उसका रीज़न ये था कि ताकि हमारे पास जो वीडियो की लेंथ है वो कम से कम हो, ठीक है। इसलिए आज की वीडियो में मैंने ये तीन चार क्वेश्चन जो हैं वो शामिल किए हैं, लेकिन ये रूल्स जो हैं इनको आप मस्ट याद रखेंगे। फ़ी अमान अल्लाह। उम्मीद करते हैं कि आज के जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपको समझ आ गए होंगे। अगर आपको किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम आती है इन क्वेश्चन के रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और एक अच्छा सा कमेंट जो है वो ज़रूर दीजिएगा जिससे हमारी हौसला अफजाई हो। फ़ी अमान अल्लाह।